Centre of mass के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं बच्चों, हम इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में भी काफ़ी सारी बातें कर चुके हैं। हम लोगों ने देखा है बच्चों कि centre of mass के अबाउट किसी भी बॉडी के जितने भी पार्टिकल्स हैं उन सबके मोमेंट्स का सम जीरो होता है और इसी आधार पर हम लोगों ने centre of mass की पोजीशन को डिराइव भी किया है। उसी को डिराइव करने की बच्चों एक और मेथड है जो कि जनरली स्कूल लेवल पर पूछी जाती है, the method which is known as ab initio या फिर बच्चों ab initio भी इसे प्रोनाउंस किया जाता है। बेसिकली इसका मतलब होता है बच्चों फ्रॉम the beginning, अब प्रारंभ से पहले पहले centre of mass की पोजीशन कैसे निकाली गई थी उस बारे में हम लोग बात करेंगे। और उसी के तहत बच्चों यहाँ पर गौर कीजिए, हमने ये लीजिए, हम कोऑर्डिनेट एक्सिस सिस्टम ले लेते हैं। ये एक्स एक्सिस ले ली बच्चों मैंने, ये वाई एक्सिस ले ली, ये एक पार्टिकल लिया बच्चों एम वन मास का, और दूसरा पार्टिकल लिया बच्चों मैंने एम टू मास का, और मैंने माना कि एम वन का position vector R one vector है, एम टू का position vector R two vector है। नेचुरल सी बात है साहब, इनका जो centre of mass होगा वो इन्हीं दोनों को मिलाने वाली लाइन पर कहीं होगा। Let me suppose बच्चों की जो centre of mass है उसकी पोजीशन वेक्टर जो है बच्चों वो हमने कितनी सपोज कर ली, आर सी एम वेक्टर। हमको उसी की पोजीशन को डिटरमाइन करना है। एम वन की पोजीशन को आर वन वेक्टर माना, एम टू की पोजीशन वेक्टर को are to vector माना और centre of mass की पोजीशन को आर सी एम वेक्टर माना। अब आप एक बात जानते हैं बच्चों आ, कि जो अगर मान लीजिए if these particles are moving, if these particles are not at rest, अगर ये रेस्ट में नहीं है बच्चों, ये मूविंग है, आ, तो पहले वाले पार्टिकल की जो वेलोसिटी होगी बच्चों that would be derivative of its position. भाई आप इसकी पोजीशन को डिफरेंशिएट करेंगे आपको इसकी वेलोसिटी मिल जाएगी और इस वेलोसिटी को डिफरेंशिएट कर देने से आपको बच्चों एक्सीलरेशन मिल जाएगा। भाई हम लोग जानते हैं कि वेलोसिटी का differentiation, rate of change of velocity बच्चों एक्सीलरेशन होता है, या मैं दूसरी भाषा में बोल सकता हूँ बच्चों if I differentiate position two times, यदि मैंने पोजीशन को बच्चों दो बार डिफरेंशिएट कर दिया तो भी मुझको एक्सेलरेशन मिल जाएगा। तो ये फर्स्ट बॉडी की वेलोसिटी आई, वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन की एक्सेलरेशन आया, and velocity itself is derived from the derivative of the position, इसीलिए हम बोल सकते हैं मैंने पोजीशन को दो बार डिफरेंशिएट कर दिया। तो ये फर्स्ट बॉडी की वेलोसिटी एक्सेलरेशन आ गई। ऐसे ही सेकंड बॉडी की वेलोसिटी क्या होगी बच्चों, सेकंड बॉडी की वेलोसिटी होगी उसकी पोजीशन का डिफरेंशिएशन कीजिए और उसका एक्सेलरेशन जो होगा बच्चों that would be इसी की वेलोसिटी का डेरिवेटिव, इसकी वेलोसिटी का डेरिवेटिव, या फिर दूसरी भाषा में मैं बोलूं बच्चों तो I would say that d y d t सेकंड डेरिवेटिव आप निकालेंगे बच्चों इसकी पोजीशन का। तो ये फर्स्ट बॉडी की वेलोसिटी और फर्स्ट बॉडी की सेकंड बॉडी की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन आ गया। अब ये तो एक छोटी सी बात हो गई बच्चों। अब हम अब अगर ये बॉडीज बच्चों अगर कुछ एक्सेलरेशन से चल रही हैं, if these bodies are moving with some acceleration, undoubtedly they are experiencing some force. Without the application of some force they can not move. अगर उन पर कोई एक्सटर्नली कोई फोर्स नहीं लग रहा तो क्या वो मूव कर सकती हैं? बिल्कुल लाजमी सी बात है बच्चों, वो मूव नहीं कर सकती। जब तक उन पर फोर्स नहीं लगेगा वो मूव नहीं करेगी, एक्सेलरेशन नहीं मिलेगा, मूव तो कर सकती है। Body can continue its motion without the application of some external force, Newton first law. But Newton second law बोलता है बच्चों कि if you want to impart some acceleration, if you want to deliver some acceleration to a body, a force is essential. हम लोग देख चुके हैं बच्चों। सो uh, uh, पहली बॉडी पर कितना फोर्स लगा बच्चों, पहली बॉडी पर नेट कितना फोर्स लगा वो हम बात करें तो देखिए पहली बॉडी पर फोर्स जो लगा बच्चों, पहली बॉडी पर ऑब्वियसली दूसरी बॉडी कुछ फोर्स लगाएगी, भाई there are two particles M one and M two, one पर टू कुछ फोर्स लगाएगी, प्लस वन पर मान लीजिए एक्सटर्नली कितना फोर्स लगा वो भी हम देखें। सो ये कुछ हमारे पास में आ गया। आ, ये क्या है बच्चों, यहाँ पर यहाँ पर कौन सी क्वांटिटी क्या रिप्रेजेंट करी भाई, देखिए यहाँ पर एफ वन नेट जो है बच्चों, what is this, it is the net force on one. भाई ये नेट फोर्स ऑन वन है, वन पर कितना नेट फोर्स लगा ये वो आया। And what is mean by बच्चों F one two, this is the force on one due to two. भाई force on one due to two, one पर टू के कारण कितना फोर्स लगा ये वो आया। और एफ वन एक्सटर्नल मतलब क्या, this is the external force, external force on one, one पर एक्सटर्नली कितना फोर्स लगा ये वो आ गया। I repeat बच्चों, ये वन पर नेट कितना फोर्स लगा भाई, हमने आ, अगर इनको कुछ एक्सेलरेशन दिया मतलब अवश्यम भावी रूप से इन पर कुछ ना कुछ फोर्स काम कर रहा है। अब वन पर नेट कितना फोर्स लगा बच्चों वो हमको निकालना है। आ, वन पर टू के कारण कितना फोर्स लगा हमने वो लिख लिया बच्चों, और ये वन पर एक्सटर्नली कितना फोर्स लगा बाहर से हमने अगर मान लीजिए लगाया तो वो कितना। और आप एक बात जानते हैं बच्चों, जो नेट फोर्स होता है न्यूटन के सेकंड लॉ से, this is equals to mass into acceleration, बशर्ते बॉडी का मास कांस्टेंट रहे। हम लोगों ने देखा न्यूटन सेकंड लॉ बोलता है बच्चों की फोर्स जो होता है that is equals to rate of change of linear momentum. किसी भी वस्तु पर लगने वाला बल रेखिक संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है और वो उसके बराबर होता है तो उसी बेसिस पर आप लोगों ने मास इंटू एक्सेलरेशन लिखा था, बशर्ते मैं फिर बोल रहा हूँ मास कांस्टेंट रहे। और जनरली हम लोग मास कांस्टेंट वाले ही केसेस पढ़ते हैं, वेरिएबल मासेस के केस अगर होंगे तो वो बोलेंगे कि वेरिएबल मास है।
तो ये इसके बराबर होगा बच्चों। इसी तरीके से टू पर नेट फोर्स जो होगा, टू पर नेट फोर्स कितना होगा बच्चों, टू पर नेट फोर्स होगा, टू पर वन के कारण कुछ फोर्स लगेगा बच्चों। This is the force on two due to one and this is a force on 2 because of some external agent and this would be naturally equals to बच्चों mass into acceleration। बच्चों ये 2 पर 1 के कारण कितना फोर्स लगा, ये 2 पर एक्सटर्नली कितना फोर्स लगा, and this would be naturally equals to its mass and acceleration का प्रोडक्ट। अब जो कहानी यहाँ लिखी बच्चों वही की वही कहानी आएगी। ये net force on 2, this is force on 2 due to 1, this is the external force on 2। Anyways, अब ये हमारे पास में आ गया बच्चों। अब यदि मैं इन दोनों का समेशन करूं, यदि मैं इन दोनों का समेशन करूं बच्चों, क्या होता है जरा हम इस बारे में बात करें। अब मैं F one net plus F two net, one पर टू के कारण वन पर नेट कितना लगा, टू पर कितना नेट लगा, मैं इन दोनों का सम निकालूं बच्चों तो वो किसके बराबर होगा, this would be F one two vector plus F one external vector, ये आया, प्लस क्या होगा बच्चों, this is F two one vector plus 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 F two external vector. कुछ ऐसी ही कहानी आपके सामने आई बच्चों। ये वन पर नेट कितना फोर्स लगा वो ये था, टू पर नेट कितना फोर्स लगा वो ये था। तो ये कुल मिलाकर क्या आ गया बच्चों, और, और ये किसके बराबर है बच्चों कुल मिलाकर, if you see this is equals to बच्चों mass into acceleration plus mass into acceleration. यही कुछ कहानी आएगी बच्चों। आ, ये आ, भाई किसके बराबर था, एफ वन नेट किसके बराबर था, पहली बॉडी का मास इंटू एक्सेलरेशन, और एफ टू नेट किसके बराबर था बच्चों, उस बॉडी का मास इंटू एक्सेलरेशन। अब ये क्या हो गया बच्चों, दिस इज द वन का नेट और टू का नेट, मतलब कुल मिलाकर नेट कितना भाई, this is the net force जो दोनों पर कुल मिलाकर लगाया जा रहा है, कुल मिलाकर जो दोनों पर लगाया जा रहा है वो। अच्छा, ये जो आपके सामने जो लिखा हुआ है बच्चों, अब इसको मैं थोड़ा सा फेर बदल करता हूँ, इसे मैं F one two, F one two plus F two one plus F one external, F one external plus F two external plus is equal to कितना बच्चों, ऑब्वियसली पहली बॉडी का मास और दूसरी बॉडी के मास इंटू एक्सेलरेशन, यही कुछ करूंगा मैं। तो ये लीजिए साहब मेरे पास में ऐसे कुछ कहानी आ गई। भाई हमने क्या करा, देखिए पहली बॉडी पर नेट कितना फोर्स था वो ये था, दूसरी बॉडी पर नेट कितना फोर्स था वो ये था, पहली बॉडी का नेट फोर्स उसके मास एक्सेलरेशन का प्रोडक्ट था, दूसरी बॉडी पर नेट फोर्स बच्चों उसके मास और एक्सेलरेशन का प्रोडक्ट था। अभी कुछ ऐसी बात आएगी बच्चों। अब यहाँ पर हम लोग एक बात जानते हैं बच्चों, फ्रॉम न्यूटन्स थर्ड लॉ, हम लोगों ने न्यूटन का थर्ड लॉ देखा बच्चों, there is a reaction to every action equal and opposite.
न्यूटन का थर्ड लॉ क्या बोलता है बच्चों? आ, कि पहले ने दूसरे पर जितना फोर्स लगाना दूसरा भी पहले पर उतना ही फोर्स लगाएगा। भाई पहला दूसरे पर कितना फोर्स लगा रहा, दूसरा भी पहले पर उतना ही फोर्स लगाएगा, और दोनों की वैल्यूज इक्वल होंगी लेकिन दोनों की डायरेक्शन अपोजिट होंगी। न्यूटन थर्ड लॉ से हम लोग क्या जानते हैं बच्चों? F one two vector is equal to minus of F two one vector. बच्चों F one two vector is equal to minus of F two one vector. Hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी, बिकॉज दोनों की वैल्यूज सेम बच्चों, दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, और अगर ऐसा कुछ होगा then I would say that F one two vector plus F two one vector is equal to कितना बच्चों? जीरो वेक्टर। अरे भैया आप इस माइनस वाली क्वांटिटी को अगर एल एच एस पे लाओगे ना तो वो प्लस हो जाएगी, वो प्लस हो गई भैया और ये जीरो वेक्टर आ गया। अब ये तो हो गया साहब जीरो। और चलिए साहब अभी देखिए ये एफ नेट फोर्स जो है बच्चों दिस इज इक्वल टू कितना, ये तो हो गया जीरो और प्लस ये कितना बच्चों, यहाँ पर ये कितना आ गया एफ वन एक्सटर्नल। अब इसे मैं ब्रैकेट के बाहर भी लिख दूं तो कोई दिक्कत नहीं, ब्रैकेट में तो अब इसलिए लिख रहा था कि थोड़ा सा सिस्टमेटिक फ्लो दिखाई दे हमको। एनीवेज अब ये बच्चों एफ वन एक्सटर्नल आ गया और एफ टू एक्सटर्नल आ गया और इज इक्वल टू कितना बच्चों, पहली बॉडी का मास इनटू एक्सेलरेशन और दूसरी बॉडी का मास इनटू एक्सेलरेशन, ये आ गया। अब यहाँ पर हमको बच्चों एक अच्छी चीज़ जो जानने को मिली वो क्या मिली, देखिए ये तो चलिए जीरो हो गया। अब आप देखिए नेट फोर्स किसके बराबर आ रहा है बच्चों, जो नेट फोर्स आ रहा है वो वन पर एक्सटर्नली कितना लगा और टू पर कितना एक्सटर्नल लगा। जो इंटरनल फोर्स थे बच्चों, देखो अभी अगर आप केवल वन को सिस्टम मानते हो, जरा गौर करना, अगर आप केवल वन को सिस्टम मानते हो तो ऑब्वियस सी बात है कि वन पर हमने जो फोर्स लगाया वो भी उसके लिए एक्सटर्नल फोर्स है, प्लस वन पर टू ने जो फोर्स लगाया वो भी उसके लिए एक्सटर्नल फोर्स है। तभी तो आपने लिखा नेट फोर्स कितना, ये प्लस ये। भाई हमने जब कुछ फोर्स लगाया, मैंने इन दोनों बॉडीज पर किसी भी तरह का कोई भी फोर्स लगाया, तो जब मैंने फोर्स लगाया तो ऑब्वियस सी बात है कि उस फोर्स का कुछ पार्ट वन पर जाएगा और कुछ पार्ट टू पर जाएगा। When I apply some force on this, these, uh, two particles, naturally some force would be going to, to this and some portion would be going to this. ऐसा होना है बच्चों। अब कुछ उसका वन पर गया, कुछ फोर्स उसका टू पर गया, ये तो हम समझ सकते हैं। तो नेट फोर्स जो लगा वन पर बच्चों वो ये लगा, भाई वन पर हमने जो लगाया वो तो एक्सटर्नल है ही सही, प्लस वन पर टू ने जो लगाया वो भी वन के लिए एक्सटर्नल है। लाइकवाइज हमने जब फोर्स लगाया तो बच्चों टू पर वन के कारण कुछ फोर्स लगा, वो एक्सटर्नल है। क्यों? क्योंकि टू को ही अगर सिस्टम माना जाए तो टू पर वन ने जो लगाया बच्चों वो भी एक्सटर्नल होगा, और टू पर एक्सटर्नल ही जो लगा वो तो एक्सटर्नल है ही सही। सो बच्चों ये आपके पास में कुछ पहला सिचुएशन आ गई, वो कुछ दूसरी सिचुएशन आ गई। अब क्या होगा साहब, ये तो हमने नेट फोर्सेस निकाल लिए। अब यहाँ पर आप देखिए नेट फोर्स जो आ रहा है वो किसके बराबर आ रहा है, वन पर एक्सटर्नली और टू पर कितना एक्सटर्नली, क्योंकि ये जो अगर मैं इन दोनों को, अगर मैं केवल वन को सिस्टम मानता हूँ, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर मैं केवल वन को सिस्टम मानता हूँ तो वन पर टू ने जो लगाया वो उसके लिए एक्सटर्नल है, केवल टू को मानता हूँ तो टू ने, टू पर वन ने जो लगाया वो एक्सटर्नल है, हमारा लगाया गया फोर्स तो एक्सटर्नल है ही सही, प्लस आपस में भी जो लगाया वो भी एक्सटर्नल है। लेकिन अगर मैं इन दोनों को अपना सिस्टम मान लेता हूं, if these two are assumed as system, तो आप देखिए फिर क्या होगा, अगर ये दोनों को मैं सिस्टम मान लूं तो, आ, अब ये दोनों एक दूसरे पर जो फोर्स लगाएंगे those would be counted as internal forces. If these two are considered as a single system, अगर इन दोनों को एक अकेला सिस्टम मान लिया जाए, अगर इन दोनों को एक अकेला सिस्टम मान लिया जाए बच्चों, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में ये दोनों एक दूसरे पर जो फोर्स लगाएंगे बच्चों वो इंटरनल फोर्सेस होंगे। और आप ये देखिए दोनों इंटरनल फोर्सेस तो कैंसिल हो चुके हैं, ये देखिए कैंसिल हो चुके हैं। सो आपको कुल मिलाकर कौन सा फोर्स लिखना पड़ा, केवल एक्सटर्नल ही लिखना पड़ा। देखिए आप, तो ये एक बात हमको कई बार जो हमारे जहन में आती है कि, अ, कई बार ऐसा समझ में नहीं आता कि पहली बात तो ये समझ में नहीं आता कि हमने, अ, इन दोनों को सिस्टम माना या इस अकेले को सिस्टम माना, ये समझ में नहीं आया सर। तो देखिए यहाँ आपने केवल वन को सिस्टम माना है, केवल टू को सिस्टम माना, लेकिन जब आपने दोनों का नेट लिखा मतलब आपने दोनों को सिस्टम माना है। Here one is system, here two is system, but when you are combining them together, जब आप उनका नेट देख रहे हो बच्चों तो फिर वो दोनों मिलकर सिस्टम बन गए, और दोनों मिलकर जब सिस्टम बन गया तो आपने देखा कि जो नेट फोर्स आ रहा है बच्चों that is equal to the net external force. भाई वन पर एक्सटर्नल ही कुछ लगा, टू पर कुछ एक्सटर्नल लगा। So I would say F net जो है बच्चों, नेट फोर्स जो है वो किसके बराबर है, एक्सटर्नल फोर्स के बराबर है। देखो नेट एक्सटर्नल कितना लगा, वन पर कुछ लगा, टू पर कुछ लगा, उनका नेट कुछ लगा, वुड बी इक्वल्स टू कितना बच्चों, it's mass into acceleration plus mass into acceleration. ये होगा बच्चों, ये कुछ आ गया हमारे पास में। And according to the definition of centre of mass, according to the definition of centre of mass बच्चों, centre of mass वो पार्टिकल होता है जहां पर पूरे मास को आप कॉन्सेंट्रेटेड मानते हैं, और ये ठीक वैसे ही मूव करता है जैसे कोई सिंगल पार्टिकल मूव करता है। सो ये जो नेट फोर्स होगा बच्चों, this net force would be equals to net mass of the body into बच्चों acceleration of centre of mass. भाई ये जो होगा, आ, क्या बोल सकता हूं मैं, मैं इसको बिल्कुल उसी भाषा में लिखूं जैसे हमको डेरिवेशन जनरली बुक्स में लिखे हुए मिला करते हैं। भाई नेट फोर्स किसके बराबर होगा, net mass of the body into centre of mass का एक्सेलरेशन। बिकॉज इस सिचुएशन में what I need to do, इस स्थिति या परिस्थिति में मेरे को क्या करने का है बाबा, इस परिस्थिति में मेरे को, अ, जो एक्सेलरेशन, भाई हम क्या करेंगे, दोनों को अलग-अलग सिस्टम ना मानते हुए, मैं उन दोनों को अलग-अलग ना मानते हुए, अ, एक सिंगल पार्टिकल अगर मान लेता तो वो वैसा ही काम करता जैसा कि, अ, पूरी सिस्टम मूव कर रहा है, उसी को आप बोला करते हैं centre of mass.
So net force would be equal to बच्चों mass into acceleration of centre of mass. Net force is equal to कितना होगा बच्चों, mass into acceleration of centre of mass. So मैं यहाँ रखता हूँ, ये लीजिए बच्चों, this is the net mass of the system, this is the acceleration of centre of mass would be equal to बच्चों M one A one plus M two A two. ये लीजिए साहब, और मैं इसी के आगे इसको लिखे देता हूं। यहाँ पर ये क्या है बच्चों, कैपिटल एम। कैपिटल एम किसका मास है? कैपिटल एम मास है बच्चों पूरे सिस्टम का। तो पूरे सिस्टम का मास है, मतलब ये देखिए centre of mass का एक्सेलरेशन क्या आएगा, centre of mass का एक्सेलरेशन आएगा बच्चों कितना, M one A one plus M two A two upon, upon कितना बच्चों, net mass of the system. और net mass of the system कितना होगा, obviously M one plus M two. बच्चों देखो कैपिटल एम से आप डिवाइड करोगे, you will divide this capital M here, है ना। आप इस कैपिटल एम से डिवाइड कर दोगे, कैपिटल एम की वैल्यू कितनी बच्चों, M one plus M two, वही आपने करी। अब यहां से आपके पास में centre of mass का जो एक्सेलरेशन होगा वो कितना होगा वो आप हाँ, जरा देखें यहाँ पर। तो भाई पहले वाले बॉडी का एक्सेलरेशन कितना, दूसरी वाली बॉडी का एक्सेलरेशन कितना, ठीक इसी प्रकार से बच्चों यदि मैं centre of mass का एक्सेलरेशन निकालूं तो centre of mass का एक्सेलरेशन क्या होगा बच्चों, D square by D T square of position of centre of mass. आप centre of mass की पोजीशन को डिफरेंशिएट करेंगे, जब आप centre of mass की पोजीशन को डिफरेंशिएट करेंगे, ऑब्वियसली डबल बार डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको centre of mass का एक्सेलरेशन मिलेगा। सो यहाँ पर बच्चों जरा देखिए, this can be written as d square upon d t square of किसके बच्चों, centre of mass. ये कुछ आया, is equals to कितना बच्चों, is equals to M one, एक काम करता हूँ मैं इसको M one plus M two को इधर लिखे रखता हूँ और बाकी इधर अगर देखा जाए बच्चों तो दिस इज एम वन और दिस इज बच्चों d square by d t square of R one vector plus ये एम टू और ये बच्चों d square upon d t square of R two. Hope आपको मेरी बात समझ में आई है। ये देखिए centre of mass का एक्सेलरेशन कैसे आएगा बच्चों, centre of mass की पोजीशन को दो बार डिफरेंशिएट किया आपने। आ, पहले भाई आप centre of mass की पोजीशन को डिफरेंशिएट करेंगे, जब आप centre of mass की पोजीशन को डिफरेंशिएट करेंगे तो आपके पास में बच्चों centre of mass की वेलोसिटी आएगी और फिर उस वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करेंगे यानी पोजीशन को दो बार डिफरेंशिएट करेंगे तो उसका एक्सेलरेशन आएगा। ये कुछ आ गया। इज इक्वल्स टू कितना होगा बच्चों, देखिए ये centre of mass का एक्सेलरेशन ऐसे होगा, ये one upon M one plus M two जो है बच्चों इसको अलग रख दिया, M one into A one की वैल्यू ये, एम टू इंटू ये। होप आपको ये बात समझ में आई है। अब ये जो भी कुछ मैंने लिखा बच्चों मैं इसे मिटाने जा रहा हूं, मैं एक बार समझा रहा हूं यहाँ पर। देखिए एम वन की पोजीशन को मैंने आर वन वेक्टर लिया, एम टू की पोजीशन को मैंने आर टू वेक्टर लिया और centre of mass की पोजीशन को बच्चों मैंने आर सी एम मान लिया। और पोजीशन को डिफरेंशिएट करने से वेलोसिटी, वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करने से एक्सेलरेशन, मतलब पोजीशन को बच्चों दो बार डिफरेंशिएट करने से एक्सेलरेशन आ जाएगा। अभी यहाँ पर से बच्चों हम देखें तो हमें क्या मिल रहा है। चलिए साहब मैं इसको इधर आगे लिखता हूँ। This is d square by d t square, this is the position of centre of mass. और यहाँ पर ये जो d square by d t square है बच्चों, यहाँ पर से जो d square by d t square है इसे मैं बाहर रखता हूँ, इसे मैं बाहर ले आता हूँ। तो ये लीजिए साहब d square by d t square और इनटू में कितना होगा बच्चों, इनटू में आ जाएगा M one into R one, M one into R one plus M two into R two upon कितना बच्चों, M one plus M two. देखिए दोनों, ये M one plus M two कहाँ से आया मैं फिर समझा रहा हूँ। देखिए capital M is the total mass of the system and naturally जो सिस्टम का जो टोटल मास होगा वो किसके बराबर होगा बच्चों, वो पहले वाले का मास प्लस दूसरे वाले का मास होगा। That mass would be equals to पहली बॉडी का मास प्लस दूसरी बॉडी का मास, और पहली बॉडी का मास और दूसरी बॉडी का मास मतलब M one plus M two. तो एम से डिवाइड करेंगे बच्चों तो यही कुछ पिक्चर आएगी। और अब मैं एक काम करूं बच्चों, ये d square by d t square जो है, मैं सिंपल भाषा में बोलूं तो मैं यहाँ और यहाँ इसको दोनों को कैंसिल कर दूं, इधर भी वही लिखा इधर भी वही लिखा, तो मैं दोनों को कैंसिल कर दूं। ऐसा कई बार लोग बोल दिया करते हैं जैसा मैंने बोला, आ, लेकिन बच्चों ये कहना लॉजिकली कॉन्सेप्चुअली फंडामेंटली बिल्कुल गलत होगा। ऐसा नहीं कर सकते आपके दोनों साइड आप इसको कैंसिल कर दें। इसको यूं कहना चाहिए कि मैं दोनों साइड इंटीग्रेट कर दूं, और दोनों साइड में कितनी बार इंटीग्रेट करूं, दो बार, क्योंकि दो बार डिफरेंशिएशन का साइन है। So I would say integrating both sides, integrating both sides twice. मैं दोनों साइड कितनी बार कर रहा हूं बच्चों इंटीग्रेशन, हम दोनों, मैं दोनों साइड इंटीग्रेट जो कर रहा हूं, मैं दोनों साइड इंटीग्रेट कर रहा हूं बच्चों दो बार। तो मेरे पास में centre of mass का जो पोजीशन आएगा बच्चों, that would be M one into R one vector plus M two into R two vector upon में कितना बच्चों, M one plus M two. Centre of mass की जो पोजीशन आएगी बच्चों वो किसके बराबर आएगी, M one into R one vector plus M two into R two vector upon M one plus M two. So this would be the position of centre of mass. और यही पोजीशन हम लोग जानते हैं। ऐसे हमने डिराइव करने की एक मेथड बड़ी छोटी सी देखी थी भैया कि उसके अबाउट नेट मोमेंट्स का सम जीरो होगा, बट वो मेथड स्कूल लेवल पर नहीं चल पाती। उन्हें वो तथाकथित जो बुकिश भाषा होती है वही पसंद आती है। उस भाषा में मैंने आपको बता दिया, आपने वन पर नेट फोर्स निकाला उसके मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर करा, टू पर नेट फोर्स निकाला वो उसके मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर करा, टोटल नेट निकाला बच्चों, बस दोनों इक्वेशंस को ऐड किया और ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए। तो हमने क्या देखा बच्चों कि जो भी मोशन हो रहा है वो because of external force ही हो रहा है। आप देखिए ना, जो नेट फोर्स आ रहा है that is equal to net external force, बाकी इंटरनल फोर्सेस जो थे बच्चों वो तो कैंसिल हो चुके हैं, वो यहाँ पर कैंसिल हो चुके हैं। और इस तरीके से बच्चों ये centre of mass की पोजिशन आ गई है। मैं एक बार फिर से कह रहा हूं बच्चों, हम लोग एक पॉइंट मास होता है तब तो आप जो जो इक्वेशन पढ़ते आ रहे हैं भाई, मोमेंटम बराबर क्या मास इनटू वेलोसिटी, हम लोगों ने मोमेंटम बराबर होता है बच्चों मास इनटू वेलोसिटी, भाई this is net momentum which is equal to mass into velocity. अब अगर एक पॉइंट मास है, एक पार्टिकल मास है, तब तो कोई दिक्कत नहीं, आप वेलोसिटी लिख दीजिए। लेकिन अगर different particles are moving with different velocity तो फिर मैं कौन सी वेलोसिटी लिखूं? अगर भाई there are n number of particle, मैं पहले की वेलोसिटी लिखता हूं तो बाकी सारा बुरा मान जाएंगे, और दूसरे की लिखूंगा तो बाकी सारे बुरा मान जाएंगे, आखिरी वाले की लिखूंगा तो बाकी के पहले वाले सब बुरा मान जाएंगे। और मैं उन लोगों में से हूं जो चाहता हूँ कि भैया किसी को बुरा नहीं लगे, तो आ, मैं एक लोकतांत्रिक, एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र में जीवन जी रहा हूँ, तो ऑब्वियसली मैं चाहूँगा कि सब मेरे से संतुष्ट रहें। ऐसा हालांकि बहुत मुश्किल होता है। और एक बड़ी अच्छी बात होती है कि मैं तो हमेशा ये मान कर चलता हूँ कि मेरा धरती पर जन्म जो है भैया सबको खुश करने के लिए नहीं हुआ, मैं अपने आप को खुश कर लूँ, that is the best thing. So I repeat बच्चों, यहाँ पर जो नेट फोर्स होता है वो मास इनटू वेलोसिटी के बराबर होता है, और velocity, different particles are moving with different velocity, तो हम एक काम करते हैं भैया, ऐसे केस में हम सबकी वेलोसिटी को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ centre of mass की वेलोसिटी लिखा करते हैं। इसी तरीके से जो नेट फोर्स होता है बच्चों वो किसके बराबर होता है? ऑब्वियसली मास इनटू एक्सेलरेशन के बराबर होता है। But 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 if different particles are moving with different acceleration, then मैं किसका एक्सेलरेशन लिखूं? तो मैं किसका एक्सेलरेशन लिखूंगा बच्चों? केवल और केवल centre of mass का एक्सेलरेशन लिखूंगा, बाकी किसी का एक्सेलरेशन नहीं लिखूंगा। तो जो सारी इक्वेशन आप लोगों ने पढ़ी वो सारी की सारी किसके टर्म्स में चेंज हो जाएंगी बच्चों? वो centre of mass के टर्म्स में चेंज हो जाएंगी। For example kinetic energy half m v square होती है, एंड फिर वही घिसी पिटी सी बात, different particles are moving with different velocity, so what velocity I need to write? I will write simply the velocity of center of mass, uh, because here the different particles are moving with the uh, different velocity. As far as mass of the body is concerned, undoubtedly the total mass of the body would be written, but the velocity or the acceleration would be of center of mass. इसी से रिलेटेड एक छोटी सी बात मैं आपको और बता देता हूं बच्चों। आप लोग एक बात जानते हैं कि if there is no external force, आप लोग जानते हैं अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं होता तो उस स्थिति में क्या होता है बच्चों? उस स्थिति में जो नेट मोमेंटम होता है वो कंजर्व रहता है। हम लोग जानते हैं भाई force equals to D P upon D T, D P zero, D फिर पी कांस्टेंट हो गया, मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा। मोमेंटम जो है बच्चों वो कांस्टेंट रहेगा। अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा, और मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा इससे मतलब यहाँ पर क्या बच्चों, अब अब जैसा मैंने कहा आपसे कि different particles are moving with different velocities, तो आप यहाँ पर किसका मोमेंटम लिखोगे? आप यहाँ पर जो मोमेंटम लिखोगे बच्चों वो किसका मोमेंटम लिखोगे? आप यहाँ पर मोमेंटम लिखोगे centre of mass का। You will write momentum of center of mass because, uh, भाई डिफरेंट पार्टिकल्स का मोमेंटम डिफरेंट है, तो हमें मोमेंटम किसका लिखना होगा? हमें centre of mass का लिखना होगा। और as far as mass of the body is concern, if it is a non variable, variable किस्म का मास नहीं है, तो ये भी कांस्टेंट हो जाएगा। तो कुल मिलाकर क्या हो जाएगा बच्चों? Centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाएगी। Centre of mass की वेलोसिटी स्थिति परिस्थिति में बच्चों संरक्षित, नियत, कांस्टेंट, फिक्स, अनचेंज हो जाएगी। सो ये आपको कंठस्थ रखना है बच्चों यहाँ पर इस बारे में भी, क्या कि इस केस में centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। हाँ, ये जरूरी नहीं है भैया, देखिए डिफरेंट, जब आपने कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया तो centre of mass का मोमेंटम कांस्टेंट है, centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट है। बाकी मैं डिफरेंट पार्टिकल्स के बारे में बात नहीं कर सकता। हो सकता है different particles are moving with some, uh, different different velocities, velocities change हो रही हैं उनकी, लेकिन जहां तक द्रव्यमान केंद्र की बात है, सीएम की बात है बच्चों, वो बिल्कुल अपनी जगह पर रहेगा, वो अपनी जगह पर रहेगा। मेरी बात आपको शायद खोपड़ी में आई हो, मैं आपसे फिर कह रहा हूं बच्चों, देखिए भाई एक्सटर्नल फोर्स अगर जीरो है तो नेट मोमेंटम कांस्टेंट रहेगा। फिर यहाँ पर वही घिसी पिटी सी बात आ रही है, different particles are moving with different velocities, different acceleration. So मैं यहाँ पे किसका मोमेंटम लिखूंगा? I would write this momentum of centre of mass. और if mass of the body is constant then I would say भाई ये भी कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट, तो कुल मिलाकर वी सी एम भी क्या हो जाएगा बच्चों? Constant. So centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट होगी, बाकी डिफरेंट पार्टिकल्स में be moving with the variable velocities. जैसे हम लोगों ने बच्चों वो बॉम्ब के एक्सप्लोजन वाले क्वेश्चंस करे हैं, हमने जो मोमेंटम कंजर्वेशन के जो क्वेश्चंस करे हैं बच्चों, अभी तक जितने भी हम लोगों ने प्रॉब्लम्स करी उनमें हमने तमाम में हमने बॉडी को बच्चों एक पॉइंट मास मानकर चला था। लेकिन अगर वो पॉइंट मास ना हो, अगर वो मास वेरिएबल हो, मासेस चेंजेस चेंज हो रहे हैं बच्चों, तो उस केस में जो आप वेलोसिटी लिखेंगे वो आप किसकी वेलोसिटी लिखेंगे? आप वेलोसिटी लिखेंगे बच्चों centre of mass की। ये आपको ध्यान रखना है। हम लोगों ने जो भी एक्सप्लोजन ऑफ बॉम्ब पे क्वेश्चन किया, या अभी मैंने आपको बच्चों पिछले लेक्चर में जो क्वेश्चन कराया जिसमें हमने पैराबोला पाथ में फेंका था, बॉम्ब टूट गया था, आ, कुछ एक तीस, तीस मीटर के डिस्टेंस पे गिरा था, कुछ एक आपसे डिस्टेंस पूछी थी, तो वो जो केसेस थे बच्चों उन सब में एक ही घिसी पिटी सी बात है। आप उन सभी क्वेश्चंस को इस फंडे से भी कर सकते हैं कि आ, उस केस में डिफरेंट पार्टिकल जो होंगे बच्चों वो डिफरेंट वेलोसिटी से चल रहे होंगे, वो डिफरेंट वेलोसिटी से चल रहे होंगे, लेकिन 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 क्या होगा बच्चों, centre of mass की वेलोसिटी पूरी तरह से कांस्टेंट रहेगी।